हेलो फ्रेंड, स्वागत करते हूँ आपके मेरे चैनल में, दोस्तों आज हम सिखेंगे की new user हम create करते है और password डालते हैं तो create नहीं हो रहा है, error आ रहा है तो क्यों से solve करें आज हम देखते हैं, पहले हम देखते हैं कि error आ रहा है नहीं आ रहा है, मैं भी server manager में जाता हूँ, tools म उसमें, कॉम्पूर्टर मेनेजमेंट, लोकल यूजर्स, एंड ग्रूप, यूजर्स और राइट लिख करके न्यू यूजर्स, यहां पे में लिख देता हूँ, रशिक, यहां पे में पास्वर्ट डाल देता हूँ, यह टिक, निकाल देता हूँ, और पास्वर्ट नेवर कर देता हूँ, देखें, यह एरर आ रही है, तो यह सोल्ट केसे होता है, आज हम देखते हैं, हम कंट्रोर पेनल ओपन करेंगे, कंट्रोर पेनल, उसमें एड्मिस्ट्रेटिव टूल्स, एड्मिस्ट्रेटिव टूल्स, उसमें लोकल सिक्यूरेटिव पोलिसी, उसमें एकाउन्ट पोलिसी, क्लिक करता हूँ, उसमें हम पासवर्ड पोलिसी में जाएंगे, डबल क्लिक, एड्मिस्ट्रेटिव टूल्स पासवर्ड पे एज्ट्री में डबल क्लिक करेंगे, यह 24 कर देंगे, यहां पे और minimum minimum password age में 1 कर देते हैं अब ग्लिक करके और password must meet password must meet complete requirement में disable कर देते हैं और आपके जो 42 है उदर आप 0 कर सकते हैं मैं यहां पे 0 नहीं करूंगा 42 ही रखूंगा अब हम देखते हैं हुआ यह नहीं हुआ user create करते हैं यहां पे मैं password डाल देता हूँ देखते हैं होता है यह नहीं होता है देखे यह create हो गया देखी यहां पे आगया अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद है लाइक कीजिए शेर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए गुड़ बाई